नमस्कार मैं हूँ रमेश आणड़ा आप देख रहे हैं ट्राइ सिटी अपडेट सबसे पहले खास खबरों पर ढालते हैं एक नजर चंडीगड में 19 जुलाई से खुलेंगे 9 से बार्मी तक के स्कूल, कोचिंग सेंटर और सिनेमा हॉल वार रूम मीटिंग में लिया गया फैंसला डंपिंग राउंड से परेशान डड़ू माजरावासी पहुंचे हाई कोट कहा जीवर में घुल रहा जहर हर चोथा व्यक्ति है बिमार और सेक्टर 11 की घर से 70 लाग के गहनेवा लाखों की चोरी नोकरानी हिरासत में पूछता जारी और खबरे मिस्तार से चंडिगड परशाशन ने वार रूम मिटिंग में ये फैंसला लिया है कि 19 जुलाई से चंडिगड में नमी से बार्वी तक की कक्षाओं के लिए स्कूल खोल दिये जाएंगे साथ ही साथ अब कोचिंग सेंटरों को खोलने की इजाज़त भी दे दी गई है जो कि पिछले लंबे अर्से से बंद पड़े थे बुदवार से यानि कि 14 जुलाई से रॉक गार्डन और म्यूजियम भी खोल दी जाएंगे सिनिमा हौल पचास पतिशत कपेश्टी के साथ खोलने की इजाज़त दे दी गई है और स्पा सेंटर भी अब खोल दी जाएंगे बशर्ते कि वहां कोविड नाइंटीन गाइड लाइन की पाल ना करनी होगी प्रशाशन ने सिविल वर्दी भी कुछ तीवे उतनात किये जाने की बात भी कही है जो सोशल डिस्टंजिंग नहीं अपनाने वालों के और मास्क ना पहनने वालों के मौके पर ही चलान काटेंगे डड़ू माजरा निवास्यों ने डंपिंग ग्राउंड से परेशान होकर हाई कोट की शरन ले ली है प्रशाशन को बार बार कहने के बावजूद भी जब उन्हें समस्या से निजात नहीं मिली तो उन्होंने हाई कोट में जहनित याजका दाखिल की है जन्हित याजका के माध्यम से कई सवालों के जवाब भी डड़ू माजरा कलौनी वास्यों ने मागे हैं उन्होंने कहा है कि डंपिंग ग्राउंड के कारण उनके जिंदगी में जहर खुल गया है हर चौथा व्यक्ती यहाँ बिमार है जिसके कारण बच्चों का भविश्या भी धुमिल हो रहा है एड़ोकेट अमित शर्मा की और से दाकिल हुई जन्हित याजका के माध्यम से लोगों ने सवाल उठाए हैं अगर यहाँ डंपिंग ग्राउंड यी बनाना था तो अवास्या क्लोनी क्यों बसाई गई याजका में स्वास्ताविभाग से आर्टी आई के जरिये मिली उस रिपोर्ट का भी जिक्री है जिसमें बताया गया है कि पूरे शहर में आने वाले डार्या के कुल मामलों के मुकाबले डड्डू माजरावा धनास में दस गुना अधिक मामले सामने आते हैं जिसकी वज़ा डंपिंग ग्राउंड ही है याजका में बताया गया कि डंपिंग ग्राउंड के विकल्ब की स्टडी के नाम पर नगर निगम के पार्षद और अधिकारियों ने देश और विदेशों में कहीं स्टडी टूर किये जिस पर धाई करोड प्या खट चाया लेकिन डंपिंग ग्राउड का समधा नहीं निकला स्टडी टूर डंपिंग ग्राउड की आड़ में पिक्निक का जरिया बने रहे स्टडी टूर पर गए व्यक्तियों से जनता का धाई करोड वसूल ले जाने की मांग भी याज़का में की गई है याज़का में लगातार बढ़ रहे डंपिंग ग्राउंड के दायरे और यहां से निकल रही मिथेन और अन्या केमिकल से होने वाली बिमारियों का भी जिक्र किया गया है बताया गया है कि डंपिंग ग्राउंड के एक किलो मीटर के दायरे में रहने वाला हर चौथा व्यक्ती सांस का रोगी बन चुका है टीबी, दमा वा चम्री के रोग्यों की संख्यावी पूरे शेहर के मरीजों के मकाबले यहां दासकूना अधिक है याचका में डड़्डू माजरा वास्यों ने मांगी है कि या तो यहां से डंपिंग ग्राउंड हटा दिया जाए या कलोनी को ही कहीं और शिफ्ट किया जाए ताकि वह चैन की सांस ले सकें जानित याचका रजिस्ट्री में सिफकार कर ले गई है जिस पर आने वाले दिनों में सुनवाई होगी मैं डंपिंग और जॉइंट एक्षिन कमेटी का दियाल क्रिशन मैं अब यह बताना चाहता हूँ कि हम जब भी आवाज उठाते हैं तो हमारी आवाज को दबा दिया जाता है हमने कहा कि हमारे घरों के सामने सेर का जो गिला सुखा कच्रा गिराया जा रहा है उस पर हमने एक डीडी आर भी करवाई और हमने मैडम को भी बताया अपनी कॉंस्लोर को भी बताया वह उठाया नहीं गया बलकि खुंदक में आके वह और नजदीक कर दिया महां धेरो धेर लगा दिये रात दिन कच्रा गिरता है और कहते हैं कि उठागे उपर ले जाएंगे कोई उठके नि जाता जी वहां से आप देखेंगे तो नीचे से देखने में नहीं पता लगता थोड़ा सा हमारे घरों में अंदर बैठके देखे तो पता लगता है कि कच्रा कैसे ही जब उड़कर ह हैं जिन्होंने मिलकर यह पी आई एल डायर की है हाई कोट में हमने पूछा है कि यह कलोनी अगर यहीं बसानी थी तो कच्रा क्यों यहां पर गएरा गया हमने पूछा कि डायरिये के कितने मरीज आपने पूरी ड़टेल दिये आठी डाल कर हमने मेडिकल हेल्थ से रिपोर् मारने के लिए हमें डेड़ु माहिरा कलोनी और धनास वाले लोगों को क्यों छोड़ रखा है इसका जवाब देए किसके पास है कौन इसका जुम्मेवार है जब इतने पेसेंट है जब करोना काल चल रहा है करोना में तो डायरे में डायरे के बाद तो सीधा मोत ही हो जाती है चेंडिकर के सेक्टर ग्यारा में किसी अग्यात ने सतर लाग रुपे के गैने और दो लाग की नगदी पर एक घर सेहाथ साफ कर लिया सेक्टर्ट 11 थाना पुलिस ने कोठी मालिक विनेदीब कौर्ड की शिकायत पर मामला दर्च किया है और कोठी में काम करने वाली नौकरानियों की हिरासत में लेकर पूस्ताच की जा रही है बताया गया कि कोठी नवर 187 में कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है जिसके चलते कोठी में कुछ वरकर भी रहते हैं और नौकर भी घटना मंगलवार की है जब मकान मालकी ने पहली मंजिल पर रखे हुए अलमारी के अंदर जेवरात को ग्रॉंट फ्लोर पर लेकर जाते हुए महसूस किया बैक का भार थोड़ा हलका है इस पर मालकी ने खोल कर देखा तो वहरान हो गई उसमें नगदी और गहने गैब थे गैनों में ज्वेलरी और डायमेंड ज्वेलरी भी है इसके बाद सूचना पुलीस को दी गई एक नुकरानी विनदीब घर के करीब 13 सालों से काम कर रही है जबकि दूसरी नुकरानी एक दिन के लिए ही आई थी विनदीब अपने बेटे अंगत के साथ इस मकान में रह रही है पुलीस ने दोनों नुकरानीों के हिरासत में लेकर उनसे पूचताज शुरू कर दी है बरहाल किसी की गिवतारी की जूजना अभी तक नहीं थी चंडिगर सेक्टर 41 में सिर्थ शिवालिक पब्ली स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों के पेरेंस ने बरही स्कूल की फीस और स्कूल परबंद को द्वारा बार बार उन्हें टेलीफून के जरिये या फिर पतर के जरिये फीस की डिमांड करने पर आज पर दश्चन किया पेरेंस का कहना है कि स्कूल की और से टीचर्स बार बार उन्हें फोन कर धमक्या दे रहे हैं अगर फीज जमान ना हुई तो उनके बच्चों का नाम काट दे जाएगा फीज देने को तो ये लोग तयार हैं लेकिन इसके इलावा एडमीशन फीज और कई और फंड्स भी स्कूल मांग रहा है जो कि ये देने की स्थितिम नहीं हैं पेरेंट्स ने मांग की है कि परशाश चंडिकर के सिक्टिक तालिस के शिवालिक स्कूल के बाहर चात्रों के अभी भावकों ने बड़ी हुई स्कूल फीज के विरूद में जम कर परदर्शन किया परदर्शनकारी अभी भावकों ने स्कूल पर उन्हें और उनके बच्चों को फीज के लिए परिशान करने के पारोप लगाए हैं परदशनकारी अभी भावकों का कहना था कि करोना और लोगडाउन के बाद से उनका बुरा हाल है उनके बिजनस ठप पड़े हैं इसके बावजूद स्कूल ने एनुवल फीस पड़ा दी है और टीचर उनहीं दिन में दो दो बार कॉल कर तंग करते हैं परदशनकारी अभी भावकों का साफ कहना था कि स्कूल प्रशासन जल्द से जल्द बड़ी हो इफीस वापिस लेए ठीक है नाइब कोई किसी तरह का भी कुछ भी नहीं हो रहा ठीक है लेक्ट्रिश्टी यूजर ही हमारी हो रही है बलकि हमारे खर्च फर्टा बढ़ गया है ने ट का हर्चा मोईल लेके दो खर्चा ठीक है दो दो बच्चें आप दो दो ने तो ऐसे हम यह करेंगे कि आप यहां इन्होंने लगाया है वह भी वापिस ले यह की एक कफीज बढ़ रह है ठीक है फीस प्रेंस के लिए मुश्किल है क्योंकि करोना का चक्कर है करोना की चक्कर में हमारो बिजनस बिल्कुल ठाप हो गया है एक हमारे को रोटी खाने की मुश्किल हो रही है इसलिए क्योंकि बच्चों की पढ़ाई भी ज़रूरी है अगर हमने फीस भरी है तो उसमें भी इनको अर्जस्मन करनी चाहिए और फीस इनको कम करनी चाहिए सरकार ने जब बोले एडमिशन फीस नहीं लेनी है तो यह लोग क्यों ले रहे हैं और बच्चों के साथ में यह बहुत ज़्यादा बुरा बरताव भी करते हैं मैं यही कहना चाहती हूँ कि यह लोग हमाई फीस कम करें पंजाब में मुहाली और पट्याला और नवा शेयर में इनका स्कूल है नवा शेयर पट्याला का फीस बहुत ही कम है और इदर शिवाली की दो साल से एडमिशन फीस नहीं लिया इन लोगों ने उसमें लिखा हर साल एडमिशन फीस भी लेते हैं और वो भी लेते हैं बढ़ाते भी हैं हर साल बढ़ती है चलो बढ़ रही है फीस हम ठीक है पर एडमिशन फीस तो कम करें पांच अजार साथ अजार कर लेते हैं इन्होंने एडमिशन फीस भी लेनी थी तो पांच अजार ले लेते हैं परोना काल में जान लोगों के काम धंदे चोपट पड़े हैं तो वहीं ऐसे में प्राइवेट स्कूलों की ओर से फीस बढ़ाया जाना अभी भाथकों पर एक बड़ा बोच है और यही वज़ा है कि अभी भाथकों को यूँ हाथों में होर्डिंग ले परदर्शन करने को स्थित स्टेट बैंक आफ इंडिया में पैसे जमा करवाने एक जूट के साथ फिल्मी स्टैल में कुछ लोगों द्वारा ठगी करने का महामला सामने आया है यह शक्स यहां 25,000 रुपे जमा करवाने आया था जिसकी मदद के लिए वहां खड़े कुछ लोगों ने उसे एक पैकेट पकड़ाया उसमें कहा कि दो लाक रुपे हैं उन्होंने उसकी मदद के बहाने 25,000 रुपे और मुंबाइल फोन लिया और वहां से फरार हो गए कुछ देर तक जब उन लोगों का कुछ पता नहीं चला तो उस व्यक्ति को पता चला कि वेठा का गया है पकड़ाया गया पैकेट जब खोला गया तो उसमें कागज के टुकड़े थे इसकी सूचना तुरंत पुलीस को दी गई पुलीस ने मौके पर आके CCTV कैमरे की फुटेज खंगाली और माम लतच कर दिया है पच्चकुला के सिप्ट दसमेस्थित SBI बैंक में पैसे जमा करवाने आएक यूवक के साथ फिल्मी स्टाइल में कुछ लोगो द्वारा ठगी करने का मामला सामने आया है यूवक अपने बैंक खाते में 25,000 पै जमा करवाने आया था इस दोरान बैंक में आये कुछ लोगो द्वारा उस व्यक्ति को फार्म भरने वा उसके पैसे जमा करवाने के बहाने उससे 25,000 पै ले लिए यूवक को विश्वास दिलाने के लिए शातिरों ने एक पैकेट में 2,000,000 बता कर उसे थमा दिये और उसके बाद यूवक का मॉबाइल वा पैसे लेकर वहां से फरार हो गए जब यूवक को पता चला कि उसके साथ नगी हुई है तो उसने इसके सूचना पुलिस को दी मैं आया था ग्रामाब मॉबारा कि ये डोला कुछाल को अरुस्थे लगाओने इसके बाद उसने मेरा ब कि बट आढ़ा कि एडूला कुर knocked कि अरुस्ने बाद तुवक का घर्श एप तो ऊटानवी ले लिया और पछिस अजर ऐख ताम सभर परपाहर में वहां पार जाके ले लिया, वहां पर आगे लिया, वहां पर आगे लिए, उसने बोला कि भरोष सेक्टोर पर रखो, आप सुपाहजी 1-1-2 से नैसे गाया था, कि सेक्टर 10 में, SBI के पास, सनाची में, तो कि तैम हम तीन मिन्ट गंदर यहां, उन्टी के लिए, यह जो रहा है, तेरी पत्षी जाल गए, तुसरी तेरी पत्षी बर्दी आपना मवाइब दे दी, और में 2 लाख रभए मेरे रखे लिए, सबूद के तोर पर उसने 2 सजार रभी उसमता निकारे भी, और बख्यों बंद करके तुने दे दिया, ऐसा आप मने रखे लिए, यह जीव सी ओड़ाती है, कम सक्थी हो जैसे, तो उसके बाद और पैस भी दे गया, और इसका मवाइब दे रिखे लिए, बेरा पुलिस ने मामला दर्जकर जान शिरूर कर दी है, ऐसे में अब देखना होगा, कि पुलिस कब तक आरोपियों को पकटपाती है, ब्यूरो र डेराबसी के सरकारी अस्पताल के डॉक्टरों ने पूरी तरह से हरताल कर दी है, यहां तक की अमर्जनसी और OPDB बंद कर दी है, डॉक्टरों का ये कहना है कि पंजाब सरकार ने छटे वेतन आयोग की सिफारशें लागू किये जाने की गोशना की थी, लेकिन उन्हें ला मिलने वाला NPA भी 25 पतिशत से घटा कर 20 पतिशत कर दिया गया है, जो की अन्याय है, डॉक्टरों की हरताल के कारण डेराबसी में आने वाले मरीज भी खासे परेशान दिखे, उन्हें बिना इलाज करवाए ही वापस लोटना पड़ा, डॉक्टरों का कहना था कि वेह जो को परेशान करना नहीं चाते लेकिन सरकार उन्हें ऐसा करने के विवश कर रही है। कागियों से लागु किये गे छटी पे कमिशन के विरोध में पंजाब के सभी सरकारी अस्पतालों के डॉक्टर आज हरताल कर हैं। वहीं डॉक्टरों की से हरताल के चलते अस्पताल आ रहे मरीजों को भी परेशानियों का सामना करना पड़ा। क्योंकि डेरावसी अस्पताल में हरताल के चलते सभी OPD को बंद कर दिया गया था। अस्पताल में केवल आपात कालिन से वाई हैं जारी रही। महीं सरकाल को लेकर डेरावसी सरकारी अस्पताल के डॉक्टर संदीप कुमार ने ही बताया। इस सरकार द्वारे लागों के एक छटे पे कमिशन में सरकार ने उनका MPA 25 प्रतिशत से कम करके 20 प्रतिशत कर दिया है। असी सरकार ने सरकार ने शेमार पे कमिशन सरकार ने देना सी जिसचे सानू सेलरी वदन दिया सी ते बखी स्टेटनाने ते सेंटर ने भी देता और काफी राइस देती है। पर सरकार ने साथी सेलरी वदन दे बजाए साथा NPA 25 प्रसेंट तो भी प्रसेंट करता ते बेसिक पार पे तो भी डीलिंग करता। उस्ट देखे और क्या है पर और किटता कोष़ नथी बेसे करने पारेशिवरियेतल थी कोडी और चाहिण आठेवरियूंक पर आई साथिनी मेडिको लिगल या कगण्यों में चैक्षी आप एन्पर्में इसक्सर सब्सक्तिन करता, कि या से अपने लिए पार पर फेर भी असी सानु मरिजनल सानु सरकार नल ज्यादा पूरी हम दर्थिया भी असी होना था नुब तकलीफ हो रही है एमर्जंसी सारे हर तरनादे मरीज है जिनों भी लोड है असी अनुब पूरी साहता पूरा हर तरनादे फसिल्टी प्रवाइड कर रहे हैं और जाहे अमर्जंसी चाहे फीमिल प्रेंगनेंसी होए चाहे बलीवरी होए चाहे स्देरियन होए कोई ट्रॉमा है पोस्माटम है वो सारी सर्फिज आशी प्रवाइड कर रहे हैं अर्ताल के चलते डेरावजी सरकारी अस्पटाल में स्वास्ते सेवाऊं पर खासा असर पड़ा अस्पटाल आने वाले बरीजों को परिशानियों का सामने करना पड़ा मंजाब के सिर्टीरी के लिए डेरावजी से कुल दी पुमार की रेपोट सोशल मीडिया पर दमपत्ती गैंग्स्टरों से संपर्क होनी की बात सामने आई थी जिसके बाद गैंग्स्टरों से संपर्क के आरोप में पुलिस ने एक दमपत्ती को गिफतार किया है जिनके पास से पिश्टल भी बरामत कर लिगई है चंडिगर ऑपरेशन सेल की टीम ने अवयाद हत्यारों के साथ इन दोनों को गिफतार किया पकड़े गए अरोपियों की पहेचान सेक्टर 25 नवासी राहुल उर्फ साबू और उसकी पतनी हीना के रूप में हुई है पुलिस को दोनों के पास से 9 mm का पिश्टल, 32 mm पिश्टल समेट 10 जिन्दा कार्टूस पर बरामत हुए है जानकारी के अनुसार चंडिगर ऑपरेशन सेल की टीम को सूचना मिली थी कि दोनों किसी को हत्यार सप्लाई करने के लिए सेक्टर 36 और 42 के चौंक पर आने वाले हैं जहां पुलिस ने नाके के तुरान इन दोनों को किप्तार कर लिया यह दोनों सोशल मीडिया पर ग्रहक पसाते थे और उन्हें हत्यारों के सप्लाई करते थे अब पुलीस ये पता लगा रही है कि इन दोनों ने इससे पहले किस-किस गैंग्स्टर्स के साथ संपर किया और उन्हें हत्यार सप्लाई किये हैं ये भी पता लगाया जाएगा कि इन लोगों को हत्यार कहां से मिलते हैं सोशल मीडिया के माध्यम से गैंग्स्टरों से संपर्क कर उन्हें पिस्टल सप्लाई करने वाले पती पत्नी को चंडिगड ऑपरेशन सेल की टीम ने अवैध हत्यारों के साथ गिरफतार किया है पकड़ गई आरोपी की पहचान सेक्टर 25 निवासी राहुल उर्फ साबू और हीना के रूप में हुई है पुलिस को दोनों के पास से एक 9 mm का पिस्टल और 32 mm पिस्टल समेट 10 जिन्दा कार्टू सबरामद हुए है जानकारी के अनुसार चंडिकड ओपरेशन सेल की टीम को सूचना मिली थी कि दोनों किसी को हत्यार सप्लाई करने के लिए सेक्टर 36-42 की विभाजत सडकों से निकलने वाले हैं सूचना पर पुलिस ने फॉरन वहां पर नाका लगा कर आने जाने वाले वाहनों की चकिंग शुरू कर दी इस दोरान जब कार चालक को रोक कर तलाशी ली गई तो इन दोनों की सीट के बगल से हत्यार बरामद हुए जिसके बाद दोनों को गिरफतार कर लिया गया गिरफतारी के बाद दोनों को जिला अदालत में पेश किया जहां से दोनों आरोपी को अदालत ने पांच दिन की पुलिस रिमान पर भेज दिया है ये दस तारीक को ओपरेशन सेल ने 36 और 42 पे मार्कीट अटावा टन के बास एक नाका लगा रखा था चेकिंग के दोरान उनोंने एक शस्पेक्टेड जो वीकल एक्टिवा एसेंट कार थी उसको रोका और उस पे नाके पे ही वहां पे जब उनको उन लोगों को रोका तो वहां से एक कंट्री मेड पिस्टल और फाइव लाइव कार्ट्रेज उन से मिले और ये पॉइंट 32 बोर का पिस्टल था और लाइव कार्ट्रेज थे और ये हस्बेंड वाइफ है इनका नाम बाद में पता चला एक राहूल है ये सेक्टर परचीज का रहने वाला है उ इसकी जो वाइफ है वो हेना है और वो भी पत्री चोवी से एक साल की ही है तो ये इसका कोई वैरेट लाइसेंस वगरा नहीं दिखा सके तो इनके एकला फिर फिर फाइया धर्ज करके कारवाई करीगी इनका रिमान लिया है और अंडर इंवेस्टिगेशन है ये किसी को पूच्टाच कर रही है और उसे पूरा यकीन है कि पूच्टाच के दौरान दोनों से कुछ बड़ा खुलासा हो सकता है पंजाब केसरी टीवी के लिए चंडिगड से कुल्दिप कुमार की रिपोर्ट करोना पर विजे पाने के लिए एक मात्र सादन है वेक्सिनेशन मोर्नी के पहाडिक शेत्रों में 312 गाउमें से 40 गाउमें शत्थ प्रतिशत वेक्सिनेशन का लक्षया पूरा कर ले गया है जो कि एक बड़ी उपतब्दी मानी जा रही है क्योंकि इन गाउमों में इंटर क्योंकि बड़ी उप्लब्दी हासिल की है बड़ी इलाके के गाउं में जहां इंटरनेट की सोविधावी नामात रही है और अन्य कई साधनों और सोविधाओं का अभाव है वहां चालीस गाउं में टीकाकरण का शत्पतिशत लक्षे हासिल करना एक बड़ी बात है रात में के स्वास्तिक इंद्र मौर्णी इल्स की इंचाज डॉक्टर उज्वल जीत सिंग ने बताया कि अभ्यान के तहत सभी 312 गाउं में टीकाकरण की शरवात की जा चुकी है और 18-44 आयू वर्ग की सभी लाभारतियों को पहली डोस दी जा चुकी है डॉक्टर उज्वल जीत सिंग ने यहां पर आने वाले कठनाईयों के बारे में भी बताया हमारे यहां जो कोविट के टीकाकरण का भ्यान चला उसमें हमने 312 गाउं को कवर किया 312 गाउं में से 40 गाउं को हमने फुली वेक्सिनेटिट कर दिया जो सरकार की स्कीम है 18-44 वाली उनको एक लिस्ट फर्स्ट डोस हमने दे लिए प्रोइट करती ह इस अभ्यान में हमें काफी समस्याओं का सामना करना पड़ा जैसे यहां पे जादा दर नेट कनेक्टिविटी ना के बरापर है हम लोगों के घरों तक गए पहले तो मोटिवेशन मोटिवेशन में एनम आशा आंगनवाडी वर्कर इनका बहुत बड़ा रोल है इन्होंने कमजोरी आती है इन सब समस्याओं को विस्तार पूरवक डिसकुशन किया गया लोगों के साथ मिल करके तो आशा और आंगनवाडी की बैकमोन होने के नागते मुझे बहुत सपोर्ट मिला हमने लोगों को घर घर जाके मोटिवेट किया उसके बाद क्योंकि नेट का इशू यह लोगों का कहना है कि कुरोना वैक्सिन लगवानी कर देकर स्वास्ते विभाग की टीम ने उनके अच्छे खासी मदद की है और अवेब और लोगों की भी वैक्सिनिशन को लेकर प्रेल कर रही हैं दोनों की दोनों वैक्सिन ले ली हैं इस वैक्सिन का कोई साइड फेक्ट नहीं है मैंने सभी लोगों को इस वैक्सिन को लेने के लिए कहा है कि ये वैक्सिन लोगाओ और अपने जीवन को स्वस्त बनाई अपने गाओं में सभी ने वैक्सिन लगवाई है मैंने फर्स्ट वैक्सिन लगवाई है मेरे बड़ों ने भी लगवाई है और मेरे साथ के सभी भेन भाईयों ने लगवाई है और इससे मेरे को कोई दिक्कत नहीं आई है और मैं सभी को जो भी मेरे भाईयों भाईयों मिलते हैं जिनोंने नहीं लगवाई है ना उनको सभी को समझाती हूं कि इससे कोई दिक्कत नहीं आती है जिनोंने नहीं लगवाई है वो भी लगवाने की खरिपा करें हमने है पहले सुना था लोग ओर करते थे लेकिन हमारे हेल्थ डिपार्टमेंट यहां पर असावर करें है दूसरे बार बार हमारे गाउं मेर आते हैं वह पूसम्जाते हैं हम लगा हुम समझाते रहे और सबसे पहले हमने हमेरे committing ten डर के था हमारे अंदर उसके बावजित भी हमने वैक्षिन लगाया सबसे पहले में ने और मेरी माता जी है वो 90-90 साल के नियरोबाट हैं तो हमने सबसे पहले वैक्षिन यहां पे लोगाई है और उसके बाद हमने पूरे गाउं को और जैसे होश्पिटल से यह आते थे आसावर कराते थे और जो भी स्टाप था वो सार सबसे पहले दो सबस्प्रकारियों का बड़ा सा योग रहा एनम और आगनवाडी वर्कर ने ही लोगों को वैक्सीन लगवाने के लिए प्रेरिद किया और इस अभ्यान में लगातार आगे होकर काम किया जिसका नतीजा है कि आज 40 में से सो प्रतिशच्त वैक्सिनेशन हो मेरे गाउं में 98 लोगों को वेक्सिन लगनी थी और सभी के वेक्सिन लग चुकी है हमने शुरू-शुरू में हमें बहुत दिक्कत आई लोगों को समझाने के लिए आंगनवाडी वरकर आशा वरकर और एनम हमने घर घर जाकर लोगों को समझाया और ठीका लगवाने के लिए कहा हमने लोगों को कहा ठीका लगवाने के साथ मास्क और बार-बार हाद होना बहुत जरूरी है हमारा यहां का जो टारगेट है मतलब 131 का पापुलेशन है और जो यहां का टारगेट है वो 98 का है इसमें से 98 के हमारे जोग पूरे टार्गेट था वो पूरा हो चुका है मतलब यहां पर हमने गाउं में घर गर जाकर लोगों को मोटिवेशन किया कि इंजेक्शनों के लिए तो लोग मानने लोगों ने हमारी बात को माना और लगवाया अब भी मैं लोगों को यही संदेज देना चाहती हूं कि अगर आपको वैक्सीन लग चुकी है तब भी आप इन बातों को ध्यान लखें कि जब भी आप भार से आए तो बार बार हातों को दोएं अपने बच्चों को मतलब आपने बाहर से आने के बाद उनको अपने पास ना बुलाएं और मतलब बार बार हात करोना विशेशग्यू के मताबिक करोना वैक्सीन लगने के बायत करोना संक्रमित होने का खत्रा काफी कम हो जाता है। ऐसी में जरूरी है कि सभी लोग करोना वैक्सीन लगवाएं और करोना को मात दे हैं। पंजाब के स्वी टीवी के लिए पंचकुला से भीरोन पूर्ट बढ़ती महंगाई को लेकर कॉंग्रिस का प्रदेशन जा रही है इसी कड़ी में मंगलवार को सेक्ट स्थारा नगर निगम करयाले के बाहर महिला कॉंग्रिस की कारेकरताओं ने जम कर विरूद किया इस अनोखे परदेशन में महिलाओं ने ठालियां बजाई और यह सबी महिलाएं सबजी बेचते हुए नजर आई इनका कहना था कि बढ़ती महंगाई के कारण उनके पास अब यही एक मातर जर्या बचा है कि वे सडकों पर सबजीयां बेचें क्योंकि मोदी सरकार ने उनके घर का बजट हिला के रख दिया है बढ़ती महिलाई को लेकर कॉंग्रेस का परदशन जारी है इसी कड़ी में मंगलवार को सिक्ट सत्वा नगरनिगम का रहले के बाहर मैला कॉंग्रेस द्वारा अनूखा परदशन किया गया परदशन सुरूप ये महिलाईं थालियां बजाती हुई नजर आई ये सभी महिलाईं सबसी बेचते हुई दिखाई पड़ रही थी जिनके हाथों में होर्डिंग भी पकड़े हुए थे जिसमें लिखा था मोदी भगाओ देश बचाओ बहुत हुई डीजल पेट्रोल की मार अब हटाओ मोदी सरकार इन सबी महिलाओं का कहना है कि देश में मेंगाई बढ़ती जा रही है इसका करण है प्रेट्रोल डीजल और सोई गैस के दाम बढ़ना दिन प्रती दिन प्रेट्रोल डीजल के रेट बढ़ते जा रही है इससे मेंगाई साथ में आसमान पर है एक आम ग्रेहनी का घर चलान के लिए सबजियां बेचने पड़ रही हैं चन्नीगड महिला कॉंगिस की तरफ से आज हम लोग सड़कों के ऊपर सबजिये बेचने पे मजबूर हो गए हैं यहां पे जितनी महिलाएं बैठी हैं वो सारी परफेशनल हैं कोई ओफिस में जॉन कर रही है, कोई टीचर है, कोई लेक्षर है, कोई डॉक्टर है, कोई प्रफेशर है, कोई वकील है लेकिन महमारी की अंदर कॉविट के चलते हुए हमारी किस तरीके से नोकरिये चली गई उसको लेते हुए यह भेरोजगार हो गए एक husband से कि pocket से घर का खर्च नहीं चल रहा क्योंकि patrol डीजल हर तरीके की महगाई इतनी जादा हो चुकी है हम लोगा सड़कों के उपर हैं हमने सोचा कि सब्जी तो एक ऐसी चीज है जो हर व्यक्ति की जरूरत की साधन है लेकिन आज हम यहां सब्जी लेकर बैटे हुए हैं एक भी गाह कभी तक सुबह से नहीं आया और दूसरा तो दूसरा यह एमसी ओफिस वाले जो केके यादव जी हैं हमोग यह कहते हैं कि आप वेंडर्स अगर नहीं दोगे हमें फीज तो आपको आपका लेसेंस जो है वो कैंसल कर दिया जाएगा मुझे यह बताओ आज हम सड़क के उपर हैं वेंडर्स बने हुए हैं वेंडर्स हम जब कमाई नहीं कर रहे हैं तो हम आपको क्या दे भूक मरी हुई हुई है आप मुझे यह बताएं कि आपने क्रोना में कौन सा प्लाकिश हम लोगों के लिए दिया जो आप हमसे तीन तीन हजार पे दो दो हजार पे लेसेंस फीज माग रहे हुई हुई शरम आती है यह कहते हुए मोधी सरकार यह बीजेपी का एका खड़ा बन चुका है अंदर हम लोग मिडल सारे ही मिडल क्लास से बिलॉंग करते हैं हमारा यह संदेश मोधी जी तक पहुंचना चाहिए कि एक जबजी के रेट पेट्रोल के रेट आपने हर चीज के रेट बढ़ा के आपने आम जनता को बिलकुल इस टाइम पे जमीन पे ला दिया है उनको आपने घर चूला जलता है तेल इतना महिंगा करके जो घर में चूला जलता है उनके भी आसार खतम होते नजर आ रहे हैं कि अब घर की ग्रैनिया चूला भी जलाने के टाइम पे सोचती है कि कहीं गैस नद्ध खतम हो जाए कि हमारा राशन कहां से आएगा या हम खर्चे कहां से तो हमारा मोदी जी को यह संदेश है इन चीजों के दाम कम करो ताकि यह जो देश है जैसे पहले चल रहा था वैसे ही चले हमें मोदी जी के अच्छे दिन नहीं चाहिए गोरतलब है कि बढ़ती मैगाई को देखते हुए कांवरेस ने बीजेपी पर हला बोलना शुरू कर दिया है ऐसे में अब देखना ये होगा कि बढ़ती मैगाई पर सरकार क्या गदम उठाती है या फिर ये परदरशन यूही जारी रहते हैं पंजब के सिटीवी के लिए यहां चंडीगड में गुजरे 24 घंटों में मात्र दो पेशन्ट सामने आए जबकि पंचकुला में भी दो और महाली में छे नए क्रोना पेशन्ट आए है और अब मौसम की जानकारी रुकरकर हो रही वर्षा और हवाओं के बीच मौसम सुहाना होता नजर आ रहा है ताप 24 घंटों में मौसम विफाग का अनुमान है कि रुक रुकर बारिश जारी रहेगी ट्राइसिटी अपडेट में अब तक के लिए इतना ही फिर हाजिर होंगे कुछ और समचारों और सूचनाओं के साथ तब तक के लिए रमेश हांड़ा को पुरी टेम के साथ दिजे जाज नवाज़ाद, नवाश्कार.